दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं cricket india. क्रिकेट का महासंग्राम यानी टाटा IPL 2023 की शुरुआत में अब कुछ ही टाइम बचा है। जी हां, बीसीसीआई और IPL 2023 में पार्टिसिपेट करने वाली 10 की 10 टीमें फिलहाल पूरी तरह से जोरों शोरों से टाटा IPL 2023 की नीलामी की तैयारियों में जुटी है। और जस्ट अभी कुछ देर पहले ही बीसीसीआई ने टाटा IPL 2023 की नीलामी की ए टू जेड हर इंफॉर्मेशन को रिवील कर दिया। इस वीडियो में आपको IPL 2023 auctions की हर इंफॉर्मेशन देखने को मिलेगी, जहां पर हम जानेंगे कि किस तारीख को कितने बजे से किस वेन्यू पर हमें टाटा IPL 2023 की नीलामी देखने को मिलने वाली है और क्या बड़े बड़े बदलाव हमें अब की बार IPL 2023 की नीलामी में देखने को मिले हैं। पांच बड़े अपडेट्स बीसीसीआई ने रिवील कर इस वीडियो में हम इन सभी अपडेट्स को वन बाय वन पूरी तरह से एनालिसिस करने वाले हैं, इसीलिए आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखते रहिए। इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए। क्रिकेट से जुड़ी हर छोटी बड़ी खबर सबसे पहले पाने के लिए वीडियो के नीचे से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा देना। दोस्तों सबसे पहले मैं आप सभी लोगों को बताना चाहूंगा कि अभी तक जो हमें बीसीसीआई की तरफ से रिपोर्ट देखने को मिली थी उसके मुताबिक ऐसा बताया जा रहा था कि 16 दिसंबर को भारतीय समय अनुसार दोपहर तीन बजे से बेंगलुरु में हमें IPL 2023 की नीलामी देखने को मिलने वाली है। लेकिन दोस्तों बीसीसीआई ने अचानक यहां पर इस पूरी की पूरी खबर को पूरी तरह से फेक बता दिया और नई इंफॉर्मेशन को यहां पर ऑफिशियली आधिकारिक तौर पर रिवील कर दिया है, जहां पर पांच बड़े अपडेट हमें IPL की नीलामी के रिगार्डिंग बीसीसीआई की तरफ से देखने को मिले हैं। चलिए बात कर लेते हैं सभी अपडेट्स की। तो फर्स्ट अपडेट निकल कर आ रहा है सभी टीमों के पर्स बैलेंस को लेकर, जहां बीसीसीआई ने खुद ऑफिशियली आधिकारिक तौर पर यह कंफर्म कर दिया है कि अब की बार IPL 2023 की नीलामी होने वाली है, उसको मिनी ऑक्शन का नाम दिया गया है और सभी टीमों के पर्स बैलेंस में पांच पांच करोड़ रुपए बढ़ा दिए गए हैं। उसके बाद हम बात करते हैं अगले अपडेट की। तो अपडेट निकल कर आ रहा है IPL 2023 की रिटेंशन की डेट को लेकर। जी हां, बीसीसीआई ने ऑफिशियली आधिकारिक तौर पर कंफर्म कर दिया है कि 15 नवंबर से पहले सभी टीमों को अपने रिटेन्ड और रिलीज खिलाड़ियों की लिस्ट बीसीसीआई को सौंपनी है और जैसे यहां पर यह फाइनल लिस्ट बीसीसीआई की तरफ से कंफर्म कर दी जाती है तो अपडेट आपको सबसे पहले अपने चैनल पर ही देखने को मिलने वाला है। उसके बाद हम बात करते हैं अगले अपडेट की। तो अपडेट निकल कर आ रहा है IPL 2023 की ट्रेड विंडो को लेकर, जहां पर बीसीसीआई ने ऑफिशियली आधिकारिक तौर पर यह कंफर्म कर दिया है कि 16 नवंबर 2022 से IPL 2023 की ट्रेड विंडो की शुरुआत होने के लिए जा रही है, जहां पर काफी सारे बड़े बड़े ट्रेड्स हमें IPL 2023 की नीलामी से पहले देखने को मिलने वाले हैं और इसके ऊपर हमने ऑलरेडी अपने चैनल पर वीडियो डाल रखी है, आप हमारे चैनल पर विजिट करके उन इंफॉर्मेशन को देख सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं IPL 2023 की नीलामी की सभी इंफॉर्मेशन के बारे में। तो पुरानी डिटेल्स को यहां पर बीसीसीआई ने पूरी तरह से टोटली डिनाई कर दिया है, नई इंफॉर्मेशन को यहां पर रिवील किया गया है, जहां पर बीसीसीआई ने खुद ऑफिशियली कंफर्म कर दिया है कि 16 दिसंबर की जगह पर 23 दिसंबर को हमें IPL 2023 की नीलामी देखने को मिलने वाली है। भारतीय समय अनुसार दोपहर के तीन बजे से IPL 2023 के ऑक्शंस की शुरुआत होने वाली है। वेन्यू को लेकर बड़ा सस्पेंस यहां पर जारी है। बेंगलुरु और कोची इन दोनों में से किसी एक वेन्यू पर हमें IPL 2023 की नीलामी देखने को मिलेगी। हालांकि बेंगलुरु को यहां पर थोड़ी सी ज्यादा प्रेफरेंसेस दी जा रही है, लेकिन सोर्सेज ऐसा क्लेम कर रहे हैं, बीसीसीआई की तरफ से ऐसी रिपोर्ट है कि अब की बार कोची में हमें IPL 2023 की नीलामी देखने को मिलने वाली है। आने वाले कुछ टाइम में लाइव टेलीकास्टिंग डिटेल्स को भी रिवील कर दिया जाएगा, जहां पर सोर्सेज ऐसा क्लेम करें कि वाईकॉम 18 पर हमें IPL 2023 की नीलामी अपने मोबाइल पर लाइव देखने को मिलेगी, वही टीवी में स्टार स्पोर्ट्स टेलीकास्ट करने वाला है। अब की बार काफी सारे नए खिलाड़ी भी हमें नीलामी में पार्टिसिपेट करते हुए नजर आएंगे, जहां पर आपके Mitchell Starc, Jofra Archer, Ben Stokes जैसे खिलाड़ी IPL में हमें कमबैक करते हुए नजर आने वाले हैं। लेकिन दोस्तों IPL 2023 की नीलामी से आपकी क्या एक्सपेक्टेशंस है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर देना अपनी राय। फिलहाल की वीडियो में बस इतना ही। ज्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए भी subscribe cricket India. Thanks for watching.